अभी वैसे तो Roman Reigns का ये वाला रिकॉर्ड शायद अगले साल की रेसलमेनिया में टूटता, लेकिन अभी आपका सीन पता इस साल का क्या बन गया है कि Roman Reigns दो बार रेसलमेनिया मेन इवेंट कर सकते हैं। एक बार Roman Reigns और रॉक जो टैग टीम मैच में होंगे और उसके बाद एक जो नाइट टू में Roman Reigns और कोडी रोड्स का मैच होगा। तो आठ बार का रिकॉर्ड वो होगन के रिकॉर्ड के साथ बराबरी करते हैं क्योंकि वो सात बार पर, लेकिन अगर इस बार उन्होंने दो लगातार मेन इवेंट कर लिए तो एक रेसलमेनिया में दो मेन इवेंट करने के साथ साथ वो टोटल नाइन रेसलमेनिया के मेन इवेंट में पहुंच जाएंगे। इसका मतलब कि सबसे ज्यादा WWE की हिस्ट्री में कोई बंदा अगर किसी रेसलमेनिया को मेन इवेंट कर रहा है तो वो नाम होगा सिर्फ एक, और वो है Roman Reigns का। सिर्फ इसी बात से हम आइडिया लगा सकते हैं कि ये तो छोड़ो कि Roman Reigns कितने बड़े सुपरस्टार हैं या फिर उसको को, कोई कैसे देख रहा है कैसे नहीं देख रहा, WWE कितना भरोसा करती है, स्पेशली विंस मैकमैहन, क्योंकि शुरुआती टाइम में जो विंस ने इन्वेस्ट किया भले ही उसका कोई रिजल्ट नहीं निकला, लेकिन उस वजह से अब Roman Reigns को बहुत फायदा हो रहा है। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका Voice Of Wrestling के एक और नए एपिसोड में। और आज सबसे पहले अपनी वीडियो की शुरुआत करेंगे। One of the greatest day है आज प्रोफेशनल रेसलिंग का, क्योंकि आज AEW के रेवोल्यूशन शो में स्टिंग का जो प्रोफेशनल रेसलिंग का करियर है वो एंड हो चुका है। और मैं सही बता रहा हूं, इससे बढ़िया रिटायरमेंट शायद किसी को मिल ही नहीं सकता। इवन मैं ये भी सोच रहा हूं अभी अभी, क्योंकि मैंने देखा है क्या ये अब तक WWE की हिस्ट्री के सबसे बढ़िया रिटायरमेंट मैच में से एक है, जैसा पूरा बंदे का करियर है। और वो भी चीज मैं WWE के लिए नहीं बोल रहा, मैं बोल रहा हूँ ये AEW के शो में हुआ। सबसे पहले तो 64 इयर्स के स्टिंग है जब उन्होंने अपनी रिटायरमेंट करी, अड़तीस साल मतलब ऑलमोस्ट आप कह सकते हो चार डेकेड उन्होंने दिए हैं प्रोफेशनल रेसलिंग को। उनका जन्म 1960 से पहले हुआ 1959 में, और अब भी उन्होंने जाके रेसल किया। और ऐसे वैसे रेसल नहीं किया, ये फोटो लगा दूंगा, ये उनके AEW run की है, ऐसे ऐसी कूदे छलांगे स्टिंग ने मारी है। सबसे पहले तो स्टिंग का रिटायरमेंट चैंपियन रहते हुए हुआ है, मतलब कि अनडिफीटेड तो वो रहे कंपनी के अंदर, साथ में जब वो अपने टैग टीम चैंपियनशिप को डिफेंड कर रहे थे ईवीपी यानी कि ये मैट एंड निक जैक्सन के सामने, तो डार्बी एलन के साथ इस मैच में चैंपियनशिप को भी रिटेन किया। एंड में उनको कन्फेटी भी मिलती है, जैसे उनके लिए सारे ना बिल्कुल सेलिब्रेशन वाला माहौल था। टोनी खान ने भले ही अपनी सारी चीजों में काम खराब किया हो, लेकिन इस चीज में टोनी खान ने स्टिंग के लिए जो वर्क किया भाई उसको तो सल्यूट देना पड़ेगा। और स्टिंग ने टोनी खान को बुलाया भी था, क्योंकि बाद में जो स्पीच होती है उसमें बहुत सारी वो बातें करते हैं कि टोनी खान की वजह से कैसे ये चीज पॉसिबल हो पाई है। ऐसा लगा मुझे स्टिंग का कि WWE में ना आना बहुत अच्छा डिसीजन रहा, क्योंकि जिस तरीके से उनको अच्छा फेयरवेल मिला, अपना रिटायरमेंट मिला। और इस मैच की तो मैं क्या बात बोलूं, मतलब डार्बी एलन भाई, इस बंदे को कोई बताओ कि जिंदगी अलग होती है और ये मौत कुछ अलग होती है, क्योंकि इस बंदे को शायद दोनों में कुछ फर्क ही नहीं पता। ये आप, मैं लगा दूंगा इस चीज को, पता नहीं मैं क्लिप लगाऊंगा क्या लगाऊंगा, जो भी लगाऊंगा आपको समझ आ जाएगा ये क्या किया डार्बी एलन ने। वो चेयर लगी और उसके ऊपर कूद गए, और उसके बाद पीठ में जो उनका हाल हुआ है वो मैं बोलूं क्या, आप सिर्फ यहाँ पे देख ही सकते हो यार। मतलब इतना परफेक्शन से हुआ ना, इंट्रो था उसमें पूरा वीडियो पैकेज चलता है उनका। स्टिंग के हमके दूसरे दूसरे कैरेक्टर भी देखे जो अब तक उन्होंने अलग अलग कंपनीज के अंदर अपने अलग अलग टाइम में अपनी जनरेशन में प्ले किए हैं, जनरेशन में प्ले किए कह रहा हूं मैं, क्योंकि बंदे का करियर ही पूरा इतना लंबा है। तो स्टिंग के लिए इवन WWE की तरफ से भी सुपरस्टार्स की तरफ से रिएक्शन आता है। आप देख सकते हो कोडी रोड्स ने खुद ट्वीट करके बताया, नेक्स्ट शॉन स्पीयर्स की तरफ से भी ट्वीट आता है, निक ऑल्डिस ने भी ट्वीट किया, केविन ओवंस ने भी किया, बहुत सारे सुपरस्टार्स ने इसके ऊपर रिएक्ट किया क्योंकि अपने आप में मूवमेंट ही इतना बड़ा है। और मैं सही में खुश हो जाऊंगा अगर WWE भी इसके ऊपर कुछ रिएक्ट करती है, क्योंकि अब तो स्टिंग हो चुके रिटायर, अब ऐसा भी नहीं है कि WWE जो है ना करे, इसको एक्नॉलेज ना करे, क्योंकि करना चाहिए। अगर 38 साल मैं अगर ऐसा सोच के, क्योंकि अलग अलग प्रमोशंस के लिए स्टिंग ने काम किया था तो इस वजह से उनके कनेक्शंस भी इधर उधर बहुत अच्छे हैं। और ठीक है टोनी खान को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया जाता है, लेकिन जब अप्रिशिएट करने की बारी हो तो अगर उसमें भी पीछे नहीं हट रहे तो फिर वो अच्छी बात है। तो आज स्टिंग का ये जो है रिटायरमेंट मैच था AEW Revolution के शो में, पूरा शो भी मैंने देखा नहीं और मैंने कुछ मूवमेंट्स देखे बहुत बढ़िया बढ़िया मुझे लगे, शायद देखने के बाद हो सकता है आपसे वीडियो में आगे जाके मैं शेयर करूं। लेकिन ये रहा कुछ स्टिंग का करियर। अब इसके ऊपर अगर आपका कुछ कॉमेंट हो तो आप लोग कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। हम चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और WWE का इस साल का Saudi Arabia का जो नेक्स्ट इवेंट है वो कब होने वाला है, तो इसके बारे में पीडब्ल्यू इनसाइडर की तरफ से ये रिपोर्ट है कि मई के महीने में एंड एंड में जाके WWE वाला शो करने वाली है, कर सकती है, ऐसा कुछ प्लान कर रही है। और आपको याद भी होगा WWE का थोड़ा फॉर्मेट भी चेंज हो गया कि वो रेसलमेनिया के बाद एक रखते हैं और फिर एक जब साल खत्म होने वाला होता है तो और तब करते हैं। और मेरे को ये बहुत सही लगता है कि रेसलमेनिया के बाद रखो भाई, क्योंकि उसके बाद ऐसा लगता है अचानक से सब कुछ थम गया, लेकिन जब सऊदी का शो होता है तो WWE थमती नहीं, फिर आपको पता है WWE क्या क्या करती है। तो ऐसा ही कुछ इस साल के लिए भी WWE का प्लान है। Next Cody Rhodes and Seth Rollins, क्या उनको एक ऐसा बंदा ज्वाइन कर सकता है जो कि आप लोग बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हो? आपको याद है ड्रू मैकिंटायर ने एक कमेंट किया था सोलो सिकोवा के बारे में, वो कहते हैं कि एक सही टाइम आने पर मैं अपना शॉट लूंगा अगेंस्ट ये ब्लड लाइन और सोलो सिकोवा। तो क्या Cody Rhodes and Seth Rollins को इस मैच में किसी तरह से असिस्टेंट मिलने वाली है ड्रू मैकिंटायर की? क्योंकि अगर आप ड्रू मैकिंटायर का कैरेक्टर देखो तो वो तो है तो नेगेटिव, लेकिन वो अपने बारे में ज्यादा केयर करते हैं। तभी कई बार देख के ऐसा लगता है कि वो बोलते हैं मैं फैंस के लिए देखना चाहता हूँ, फैंस के लिए ऐसा करूंगा वैसा करूंगा। तो शायद एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड चीज WWE कर सकती है अगर ड्रू मैकिंटायर की इन्वॉल्वमेंट इस Cody Rhodes and Seth Rollins और Roman Reigns एंड रॉक वाली चीज में हो जाए। वैसे अगर सिर्फ हील कैरेक्टर के हिसाब से देखो तो कोई सेंस नहीं बनेगा, लेकिन ड्रू मैकिंटायर का बिल्कुल ही एक डिफरेंट कैरेक्टर चला जाएगा अगर वो ऐसा कुछ मूव करते हैं, क्योंकि वो सपोर्ट किसका करेंगे यहाँ पे, फेस टीम का है, वो नेगेटिव में और अगेंस्ट भी वो है एक नेगेटिव पूरी टीम के जो कि ब्लड लाइन हो रही है, तो शायद अपने कैरेक्टर को अलग ही तरीके से वो स्टैब्लिश कर पाएंगे। बाकी देखते हैं WWE क्या करेगी, पॉसिबिलिटी तो कम लग रही है, लेकिन एक अच्छा मूव, अच्छी थ्योरी मुझे लगी तो सोचा आपके साथ इसको शेयर कर देता हूं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कल के मंडे नाइट रॉ के बारे में। तो कल की मंडे नाइट रॉ जो है धांसू होगी, अब तो सारी ही धांसू होने वाली क्योंकि रोड टू रेसलमेनिया चल रहा है। तो Triple H ने पूरा एक डेडिकेटेड ट्वीट किया है और ये चीज आप थोड़ी सी नोटिस करना कि जब भी Triple H से अलग से ट्वीट वगैरह कर रहे होते हैं तो वहां पे बम धमाके कुछ फट जाते हैं। तो कल की मंडे नाइट रॉ से इस मैच से मैं कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। ये ब्लड लाइन की जे ऊसो और जिमी ऊसो के भी पंगे शुरू हो चुके हैं, तो फिर शायद और प्रॉब्लम्स उनके उनके लिए यहाँ पे खड़ी हो सकती हैं। रिसेंटली WWE का लाइव इवेंट हुआ था, तो पूरे शो के रिजल्ट वगैरह तो नहीं बताना, वो तो सेम ही होते हैं, लेकिन कुछ मूवमेंट मुझे लगे तो सोचा आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बीच में गिव अवे की अपडेट दे देता हूँ। वो जो अंडरटेकर का वो डिब्बा है जिसमें लोटा आया था, तो उसका जो मैंने विनर है उनको मैसेज कर दिया, संजू चौधरी उनका नेम। तो अगर आप वीडियो को देख लो तो भाई वो डीएम का रिप्लाई कर देना, और अगर आप नहीं भी जीते हो जिन्होंने किया था तो भाई ऐसे गिव अवे मैं सोच रहा हूँ अब जो आइटम्स है वो आते रहेंगे, तो ठीक है। और क्या क्या आते रहेंगे उसके लिए ब्लॉग चैनल देख सकते हो। ये गुंथर का स्टाइल देखो जरा, जे उसो का जो हैंड वेव करना होता है वैसे ही वो करते हैं, और उसके बाद जो डीएक्स का सकिट होता है वो उन्होंने कर दिया क्राउड को वहां पर गुस्सा दिलाने के लिए। और जिमी ऊसो तो भाई अलग ही रंगीले आदमी बन जाते हैं, सबसे अनसीरियस बंदा इस प्लेनेट पर कौन है, वो जिमी ऊसो है। तो जब रेफरी उनको भगा रहा था तो जरा हरकतें देख लो जिमी ऊसो की, अरे बंदे को पता भी है भाई कि तू WWE के रिंग में है, थोड़ा सा सीरियस होना होता है। मैं कह भी रहा था वैसे कि थोड़ा सा सीरियस होने की जरूरत है जिमी ऊसो को, लेकिन जब मोड स्विच करने की बारी आती है तो अचानक से उनका स्विच भी हो जाता है। तो कुछ है नहीं यहाँ पे ज्यादा खास बताने के लिए, कुछ मस्त सा मुझे लगा तो सोचा आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अब सवाल ये है बड़ा कि क्या कभी ऊसोस का रीयूनियन होगा? चलो ब्लड लाइन तो ब्लड लाइन है, ये तो एक दूसरे के देख के ऐसा लगता है कि भाई बस Roman Reigns के अराउंड ये सब चल रहा है, बाकी ब्लड लाइन ज्यादा कुछ है नहीं। लेकिन जिमी एंड जे ऊसो तो बहुत टाइम से टीम में रहे हैं, तो इसके बारे में खुद जे ऊसो ने आंसर कर दिया अपने एक इंटरव्यू में, और उन्होंने बोला कि देखो भाई तुमको भी ये बात अच्छे समझ में आ रही होगी, जब तक जब तक वहां पर वो ट्राइबल चीफ है, जब तक उसके इशारों पर ये जिमी और ये सोलो नाच रहे हैं, तब तक तब तक ये चीज बिल्कुल भी नहीं होने वाली। लेकिन फिर भी जे ऊसो ने यहाँ पे होप नहीं छोड़ी कि वो अपने भाइयों से, मतलब वो कह रहे हैं कि हाँ वो दोबारा मिलेंगे जरूर। तो ये शायद एक बार जब ये सब कुछ एंड हो जाएगा ना, ब्लड लाइन का ड्रामा, ट्राइबल चीफ वाला, यार बोलते बोलते मुझे ना थोड़ा ऐसा लग रहा है एंड हो जाएगा कभी, क्योंकि जितना फन ये चल रहा है इस समय WWE को उनको देखना, तो मैं चाहता तो नहीं एंड हो जाए, लेकिन हो सकता है ऐसे भी एंड हो कि क्या पता सब फेस बन जाए। ये तो खैर क्या ही बोल दिया मैंने, क्योंकि ब्लड लाइन और फेस ये तो कहीं से समझ में आ नहीं रहा। लेकिन जे उसे होपफुल जरूर है कि एक बार बस Roman Reigns के चंगुल से छुड़ छुड़ जाए, उसके बाद तो मैं अपने भाइयों के पास चले जाऊंगा। एक कॉमेंट किया Paul Heyman ने Roman Reigns के बारे में, और उन्होंने उस टाइम की बात करी जब वो पहली बार Roman Reigns से मिले थे। और पता कब मिले थे? जब Roman Reigns सिर्फ तीन साल के थे। तो Paul Heyman ने ये कहा कि जब मैं Roman Reigns के साथ आया पहली बार, जब वो तीन साल का था, तब भी उसमें इतना कैरिज्मा था जितना एक उस पूरे कमरे में नहीं था जो कि भरा हुआ था हॉल ऑफ फेमर से। तो इतना ज्यादा Paul Heyman ने शुरुआत से ही Roman Reigns के अंदर वो चमक देख ली थी। समझ रहे हो कि Paul Heyman को बहुत पहले से पता था कि Roman Reigns ऐसा करने वाले हैं, और ऐसा उनका कहना है अपने ट्राइबल चीफ के बारे में। चलो WWE के top 10 merchandise seller की बात कर लेते हैं। भाई मैं हमेशा बहुत ज्यादा शौक हो जाता हूँ, पता नहीं क्यों ही हो जाता हूँ हर बार, लेकिन इस बार भी हो रहा। नंबर वन पर नाम है स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का, उसके बाद नंबर टू पर है सीएम पंक, फिर जे ऊसो, फिर Roman Reigns, फिर the Rock, फिर Cody Rhodes, Seth Rollins, Randy Orton, Jimmy Uso and Drew McIntyre. तो ये चल रहा है इस समय WWE के अंदर बेस्ट नेम। मेरे को यहाँ पे विमेंस डिवीजन को कोई सुपरस्टार नहीं दिख रहा, वो थोड़ा सा मैं सरप्राइज हो रहा हूँ। और एलए नाइट का नेम भी फिलहाल यहाँ पर नहीं है, जो कि कुछ टाइम तक रूल कर रहे थे मर्चेंडाइज को, तो फर्क तो पड़ता ही है थोड़ा बहुत। अब WWE जैसे उनको दोबारा से स्टेटस में लेके आएगी, शायद उनके लिए मामला चमक जाएगा। लेकिन स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन है नंबर वन पर, बंदे में दम और बात सब कुछ है। एक चीज आप लोग नोटिस कर रहे हो कि अब तक ब्लड लाइन में इंट्रोड्यूस कर दिया Roman Reigns ने रॉक को, सबसे पहले ही जब रॉक आए थे तो ब्लड लाइन में इंट्रोड्यूस हो चुके हैं। उसके बाद हमने फिर से देखा कि Roman Reigns और रॉक दोबारा से स्मैकडाउन में आए, लेकिन एंट्री अब तक Roman Reigns की अलग होती है और रॉक की अलग होती है। जब Roman Reigns की एंट्री होती है तो पूरी ब्लड लाइन आती है, लेकिन रॉक ब्लड लाइन में है लेकिन एंट्री उनकी अलग से होती है। तो शायद अब आप ऐसा देख सकते हो कि Roman Reigns के थीम सॉन्ग के ऊपर ही रॉक भी आ जाएं। ये सुनने में थोड़ा सा वियर्ड लग रहा होगा और शायद WWE के नजरिए से भी सही नहीं है, क्योंकि रॉक की एक अलग से अगर थीम सॉन्ग देते हैं तो एक डेडिकेटेड वे में लगता है कि हाँ भैया रॉक आया है, और वो रॉक का थीम सॉन्ग इतना पॉपुलर है, उनका आना ही वो एंट्री वेंट्री सब अलग से आएगा। रॉक भैया देखो सोशल मीडिया पर जा, जब जाता है तो वो बिल्कुल अलग लगता है, लेकिन शायद इस ब्लड लाइन को साथ में दिखाने के लिए WWE ऐसा कर सकती है कि अब रॉक भी Roman Reigns की एंट्री पर निकल के आए, जो कि वियर्ड हो सकता है और मेरे को सही में ये थोड़ा सा डाइजेस्ट कर पाना ही मुश्किल हो रहा है। और एक और ये सब बताना, एक वाइल्ड स्पेकुलेशन भी है कि क्योंकि अभी से ऐसा बताया जा रहा है कि ब्लड लाइन जो है अपना दबदबा पूरा दिखाने वाली है नाइट टू में, जो Roman Reigns और कोडी रोड्स का मैच होगा, तो अगर वो ब्लड लाइन रूल्स मैच होने वाला है, यानी कि अगर नाइट वन में Roman Reigns और रॉक जीत गए तो क्या पता रॉक खुद भी अपने आप को इस मैच में इंसर्ट कर लें। थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं आपको, तब थोड़ा सा डाइजेस्ट करने में आसानी होगी। इसलिए नहीं कि वो Roman Reigns को हराना चाहते हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि वो ट्रिपल थ्रेट बना के इसको फिर कोडी रोड्स के लिए और प्रॉब्लम्स खड़ी कर देंगे, और फिर अगर बाद में कोडी रोड्स जीत रहे हैं तो और एक बड़े बेफेस की तरह निकलेंगे। लेकिन पर्सनली मुझे नहीं लगता, ये सिर्फ एक स्पेकुलेशन, मुझे लगता है कि WWE ऐसा घुसेड़ने वाली है इसको इस चीज में, क्योंकि भाई एक और रेसलमेनिया का क्लासिक ट्रेडिशनल मैच है, उसमें कहाँ तुम इतनी भसड़ डाल रहे हो कि ये भी डाल दिया वो भी डाल दिया ऐसे वैसे करके। मुझे लगता है वो एक सिंगल्स मैच की तरह ही रहेगा। कितनी ज्यादा अनप्रेडिक्टेबिलिटी है भाई इस मैच में, लेकिन डिसीजन कह सकते हैं WWE के लिए बहुत ज्यादा टफ होने वाला है। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लग गई है तो इसे लाइक जरूर करके जाना, और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आपसे मुझे ले लेगी।